तीशकुमार देश के लिए कुरवानी देने वाले शहीदों को याद करते हुए उनकी प्रतिमा पर माल लर्पन करेंगे। जंडया फएराया था तो आपको बता दें जण्डा फइराने की दोरान उन सातों युवाओं को गोली लगी थी और उसके बाद भी उन्हों ने तिरंगे का मान रखा तिरंगे की शान रखी और तिरंगे को नीचे नहीं गर ने दिया और सचीवाले पर जंडा फैराया तो आज के दिन हर साल शहीदों को याद किया जाता है शहीदों को शधांजली दी जाती है सातों युवावने देश की आजादी के लिए अपनी कुरवानी दी थी आपको बता दें भारत छोड़ो आंदोलन के दोरान 11 अगस्त 1942 को पटना सचीवाले पर जंडा फैराने के दोरान साथ युवा अंग्रेजों की गोली से शहीद हो गए थे और उनकी शहादत को आज के दिन हर साल याद किया जाता है सचीवाले के बाहर सातों शहीदों की प्रतिमा भी लगी हुई है वहाँ पर सीएं पहुचकर मालयारपन करेंगे क्योंकि शहीदों ने खुद की जान देकर तिरंगे का मान रखाता तिरंगे की शान रखी थी और उसको जमीन पर नहीं गिरने दिया था और गोली लगने के बाद भी सचीवाले के गुम्बद पर तिरंगा फैराया था तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से कारिकरम का आयजन किया जाना है वहाँ पर सीएं पहुचेंगे और शहीदों की प्रतिमा पर मालयारपन करेंगे तो पतना में सीएम नितीश कुमार देश के लिए कुरवानी देने वाले शहीदों को याद करते हुए उनकी प्रतिमा पर आज मालयारपन करेंगे आप से कुछ देर बाद ये कारिकरम होना है आपको बता दें भारत छोड़ो आंदूलन के दौरान 11 अगस्त 1942 को पतना सचीवाले पर जहंड़ा फैराने के दौरान 7 युवा अंग्रेजों के गोली से शहीद हो गये तो उनकी शहादत को हर साल याद किया जाता है और इस पर अधिक जानकारी के लिए पतना से प्रीतम लाइब जुर गये हैं प्रीतम भारत छोड़ो आंदूलन के दौरान 7 युवा शहीद हो गये थे और उनकी शहादत को आज के दिन हर साल याद किया जाता है तो आज क्या कुछ कारिक्रम का आईजों किया जाना है देखिए पलक आज जो कारिक्रम का आईजों है इस कारिक्रम में जो विधान स्वाध्यक्षे विजाएक वार्शन सिन्ना उनको पहुंचना है जो जानकारी है और इसके अलावा जो पटना के डियम है जो डॉक्टर चंद्र सिखर कुमार सिंग उन्होंने मुक्वंत्री न जो नौजवान थे वो पहुंचे थे यहां पर पता कर लेके उसी दुरान वो सहीद हो गए थे तो यह जो सहाधत तस्थल है वो इस चीज़ के हमें याद दिलाता है कि देश को आजादी किस तरह से मिली है और किस तरह के से जो नौजवान जो उस वक्त के थे उन्होंने अ अपना सारा समय जो है वो देश के आजादी के लिए कुरवान कर दिया था और उनिस सो ब्यालिस की घटना थी और ठीक पांस साल के बाद 15 अगश्ट 1947 में देश को कि दिन देश को आजादी मिली स्वाधिंता मिली तो यह रहारा कि यह जो हमारा जो यह जो साधत साधत अस् और उनके परिवार के लोग सही जो पतना की डियम है डॉक्टर चंद सिखर कुमार सिंग वो बात कर रहे हैं तो यह आज क्या पूरा कारिशक्रम है यहां से कुछी देर में कुछी पलों में वो विधास्वा भी पहुंचेगा जहां वो माले रपन कारिशक्रम में सामिल हो प्रितम नितीश कुमार के पहुंचने का भी कारिव करेंगे प्रतीमा पर तो कितनी देर बाद सीम पहुंचेंगे नहीं नहीं मैं कि देखें जो सियम नितीश कुमार है उनके पहुंचने का कारिशक्रम नहीं है क्योंकि उनकी तरफ से यहां पर कमस्कम जो सहाधत अस्थल है वहां पर जो माले रपन हो चुका है इस बात की वेकादा घुस्टना हुई है कि उनहीं के तरफ से पटना के डियम है और उन्हो है जो यहां पहुंचे हैं और इनी के परिवार के लोग थे जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाया लड़ी और उसी का प्रणा है पलक की आज जो है हम खुली हवा में सांस ले रहे हैं हमें अभिवक्ति का दिकार मिला है और दुसरे दिकार मिले हैं अगर उन्हो उसको निभा रहे हैं जी पलक कर अपना सवार कीजिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम तस्वीरों के लिए तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका